प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मॉस्को दौरे के बाद सेना से जुड़ी बड़ी खबर आ गई है। भारत और रूस के बीच बढ़ते सम्मान और विश्वास ने भारत को रक्षा निर्यात का स्वर्णिम अवसर दे दिया है। रूस के जिस fighter jet की दुनिया भर में डिमांड है, उसका ग्लोबल-हब बहुत जल्द भारत में बन सकता है। यानी रूस का महाबली भारत में ही बनाया जाएगा। ग्लोबल मार्केट में उसे लेकर डील भी भारत ही करेगा और भारत में ही उसकी आफ्टर सेल सर्विस के लिए ग्लोबल-हब भी बनाया जाएगा। देखिए मोदी का रक्षा-तंत्र, भारत सुखोई का ग्लोबल-हब।
खबर बहुत बड़ी है। भारत और रूस के बीच वो डील लगभग फाइनल हो चुकी है जो भारत को महाशक्तिशाली फाइटर जेट्स की मैन्युफैक्चरिंग का ग्लोबल-हब बना देगी।
दो हज़ार पंद्रह में जब मैं यहां आया था तब मैंने कहा था कि इक्कीसवीं सदी भारत की होगी। तब मैं कह रहा था, आज दुनिया कह रही है।
नौ जुलाई को मॉस्को में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रूस ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया, तो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने डंके की चोट पर भारत की उस काबिलियत पर भी सौ फीसदी भरोसा किया जो रूस के सुखोई थर्टी एम के आई जैसे महाशक्तिशाली fighter jet को सुपर सुखोई बना सकती है।
मैं दशकों से भारत और रूस के बीच जो अनोखा रिश्ता है उसका कायल रहा हूं।
नौ जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति पुतिन जैसे पक्के दोस्तों ने सुखोई थर्टी एम के आई को लेकर जो फैसला लिया उसे जानेंगे तो आप गर्व से भर जाएंगे और देश के दुश्मन माथा पीटने लगेंगे, क्योंकि अब तक तो सुखोई थर्टी एम के आई की असेंबलिंग भारत में हो रही थी, लेकिन अब भारत सुखोई थर्टी जैसे शानदार fighter jet को सिर्फ बनाएगा ही नहीं बल्कि उसे एक्सपोर्ट भी करेगा।
सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूस दौरे के दौरान दोनों नेताओं ने यह लगभग तय कर लिया है कि अब सुखोई थर्टी एम के आई की मैन्युफैक्चरिंग, बिजनेस और ग्लोबल-हब भारत में ही बनेगा।
रूस शब्द सुनते ही हर भारतीय के मन में पहला शब्द आता है, भारत के सुख दुख का साथी, भारत का भरोसेमंद दोस्त।
भारत के सबसे करीबी दोस्त रूस ने अपने सबसे भरोसेमंद दोस्त पर सबसे बड़ा भरोसा किया है। खबर यह है कि भारत के बड़े शहर नासिक में सुखोई थर्टी एम के आई का ग्लोबल-हब बनाने पर सहमति करीब करीब बन गई है। महाराष्ट्र के नासिक स्थित हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की फैक्ट्री में S U thirty fighter jet बनाए जाएंगे। S U thirty fighter jet Nashik से ही सीधे दुनिया भर में एक्सपोर्ट किए जाएंगे। पुतिन ने इतना बड़ा फैसला एक झटके में ले लिया क्योंकि उन्हें भारत की दोस्ती और क्षमता पर पूरा भरोसा है। नासिक की हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड फैक्ट्री में पहले रूस के मिग इक्कीस फाइटर जेट्स बनाए जाते थे, यानी इस फैक्ट्री को रूस के फाइटर जेट्स बनाने और उनके रखरखाव का पूरा अनुभव है। इसलिए अब पुतिन चाहते हैं कि इसी फैक्ट्री से रूस का सबसे भरोसेमंद, अनुभवी और जांचा परखा all in one fighter jet बने भी और उसे खरीदने वालों को यहीं से एक्सपोर्ट भी कर दिया जाए।
Sukhoi thirty fighter jet को दुनिया के कई देशों की वायुसेना इस्तेमाल करती है। खास तौर से मिडिल ईस्ट, अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के देश रूस के फाइटर जेट्स के बड़े खरीदार माने जाते हैं। लेकिन रूस पर नेटो और अमेरिका के सैंक्शंस के बाद रूस को हथियारों का व्यापार करना मुश्किल हो रहा है।
इसलिए पुतिन चाहते हैं कि Sukhoi S U thirty fighter jet की पूरी की पूरी प्रोडक्शन लाइन, मार्केटिंग ऑफिस और ग्लोबल ऑपरेशंस हब को भारत में ही ट्रांसफर कर दिया जाए। Sukhoi S U thirty fighter jet का नया ग्लोबल-हब महाराष्ट्र के नासिक में बन सकता है।
रूस में सर्दी के मौसम में टेम्परेचर कितना ही माइनस में नीचे क्यों न चला जाए, भारत रूस की दोस्ती हमेशा प्लस में रही है, गर्मजोशी भरी रही।
भारत और रूस दोनों देश मिलकर अगली साझा रक्षा परियोजना में महाराष्ट्र के नासिक में सुखोई थर्टी का निर्माण कर सकते हैं। ये दावा रूस की सरकारी न्यूज एजेंसी स्पुतनिक ने किया है। स्पुतनिक INDIA ने सूत्रों के आधार पर कहा है कि नासिक में सुखोई थर्टी का ग्लोबल-हब बनाने के लिए गंभीर चर्चा चल रही है और आने वाले समय में भारत में सुखोई थर्टी का बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू हो सकता है।
दोनों देश मिलकर सू थर्टी फाइटर जेट्स का निर्माण करेंगे और इसका निर्माण भारत में किया जाएगा। यानी महाराष्ट्र के नासिक में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की फैक्ट्री में सू थर्टी फाइटर जेट्स का निर्माण किया जाएगा। ये फाइटर जेट्स भारत में ही बनकर दुनिया भर में भेजे जाएंगे।
अब सवाल यह है कि नासिक में सुखोई थर्टी का ग्लोबल-हब बनने से भारत को क्या फायदा होगा? सीधी सी बात है, पहला फायदा, इससे भारत की आधुनिक फाइटर जेट्स बनाने की क्षमता में जबरदस्त इजाफा हो जाएगा। दूसरा फायदा, भारत की रक्षा जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी और देश पर निर्भर रहने की मजबूरी खत्म हो जाएगी। तीसरा फायदा, भारत की जरूरतों को पूरा करने के बाद उन्हें निर्यात भी किया जा सकेगा और भारत की अर्थव्यवस्था बढ़ेगी। चौथा फायदा, भारत डिफेंस एक्सपोर्ट में ग्लोबल लीडर बनकर उभरेगा। और पांचवा फायदा, भारत और रूस के संबंधों में आपसी विश्वास और सम्मान और बढ़ेगा।
सुखोई का अगर भारत में मैन्युफैक्चर होता है, जॉइंट वेंचर के द्वारा प्रोडक्शन होता है, तो एक तरह से ना केवल वो भारत का काम आएगा बल्कि एक्सपोर्ट हब के तौर पर भी काम करेगा। दुनिया के और के देशों में हम लोग सुखोई तीस का एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आज जो भारत की सोच है वहाँ पर डिफेंस एक्सपोर्ट की सोच है, उसमें ये जो जॉइंट वेंचर है, लेटेस्ट एयरक्राफ्ट जब भारत में बनेगा तो दुनिया में इसकी बड़ी डिमांड रहेगी।
सुखोई थर्टी एम के आई दुनिया के सबसे ताकतवर फाइटर जेट्स में शामिल है। ये एक मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है जो हवा से जमीन और हवा से हवा में एक साथ युद्ध लड़ सकता है। सुखोई थर्टी एम के आई की सबसे बड़ी खासियतों में से एक है डॉग फाइट के वक्त इसकी अद्भुत क्षमता। तेज और धीमी गति में हवा में कलाबाजियां खाते हुए सुखोई थर्टी एम के आई दुश्मन को बड़ा सरप्राइज देते हुए उसे खत्म कर देता है।
Sukhoi thirty M K I में तीस एम एम की ग्रिजेव शिपुनोव ऑटो कैनन लगी है, जो एक मिनट में डेढ़ सौ राउंड फायर करती है। यानी इसके अटैक से दुश्मन का जेट, ड्रोन या अटैक हेलीकॉप्टर बच नहीं सकते। इसमें बारह हाई पॉइंट्स लगे हैं, जिनमें चार तरह के रॉकेट्स लग सकते हैं। Sukhoi thirty M K I में चार तरह की मिसाइल और दस तरह के बम फिट किए जा सकते हैं। लेकिन अगर थोड़ा बदलाव करके इसमें मल्टीपल रैक्स लगा दिए जाएं तो Sukhoi thirty M K I सबसे ज्यादा चौदह तरह के वॉरहेड एक साथ ले जा सकता है। Sukhoi thirty M K I कुल आठ हज़ार एक सौ तीस किलो वजन का हथियार उठा सकता है।
बीते दस सालों में मैं छठी बार RUSSIA आया हूं और इन सालों में हम एक दूसरे से सत्रह बार मिले हैं। ये सारी मीटिंग ट्रस्ट और रिस्पेक्ट को बढ़ाने वाली रही है।
पुतिन भारत में सुखोई थर्टी का ग्लोबल-हब बनाना चाहते हैं, क्योंकि भारत की सबसे बड़ी एरोस्पेस कंपनी एच ई एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड लंबे समय से भारत में S U thirty M K I बना रही है। एस यू थर्टी दुनिया का इकलौता ऐसा fighter jet है जिसे अलग अलग देश अपने हिसाब से बदल सकते हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे में एच ई एल ने रूस से एस यू थर्टी का लाइसेंस लिया था। इसके बाद एच ई एल ने भारत की जरूरतों के हिसाब से एस यू थर्टी में बदलाव किया और इस तरह बना S U thirty M K I. M K I का मतलब है modernised commercial Indian.
Su thirty की ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी और मैन्युफैक्चर INDIA में शुरू होता है तो ये दोनों कंट्रीज़ के लिए विन विन सिचुएशन होगी। और दूसरा, INDIA के जो मेक इन INDIA है, मेक इन वर्ल्ड है, मेक फॉर the world है, ये इनिशिएटिव्स को काफ़ी बूस्ट मिलेगा।
S U thirty M K I में ब्रह्मोस मिसाइल अच्छी तरह फिट हो जाती है, यानी अगर दुनिया भारत से S U thirty M K I खरीदेगी तो वही ग्राहक भारत से ब्रह्मोस भी खरीदेंगे और इस तरह भारत में बने Sukhoi thirty M K I की वजह से भारत का रक्षा निर्यात तेजी से बढ़ेगा।